तो फाइनली यूपी ये बिहार पब्लिक सर्विस कमीशन ने जो एस्से का फॉर्मेट होना है पेपर का, उन्होंने वो डिक्लेयर कर दिया है। जैसे कि मैंने पिछली वीडियो में बताया था अपना कि दो होंगे ये क्वेश्चंस या तीन होंगे क्वेश्चंस, ये क्वेश्चन ही समझिए। जैसे यूपी एस सी में वो दो पूछते हैं, यहाँ यूपी पी एस एस में तीन पूछते हैं, तो यहाँ पे भी इन्होंने तीन कर दिया है और तीन एस्से होंगे तो आपको लिखने होंगे सौ सौ, ये जो सौ सौ मार्क्स के होंगे ये तीन essay. And what they have specified is that the essay would be uh, uh, should have to be written in the Bihar specific context. They would be asking the same topic which has, uh, which is of the national arena or the international arena, but they would be, there would be some tail which would be regarding the Bihar specific. This thing they have mentioned very clearly here. तो ये आपको ध्यान देना है इस चीज़ को। और इसमें तीन एस्से आएंगे और इसको कैसे करना है, किस तरह से इसको आगे ले जाना है, इसको तो हम पूरा एक इसको डिटेल आपको एनालिसिस करके हम आपको दिखाएंगे भी कि कैसे क्या करना है। तो वो लेक्चर, वो जो लेक्चर होगा जो मैं लूँगा उसको ऑलमोस्ट यूट्यूब पे उसे दे दूँ भी दूँगा कि जो भी ऑलमोस्ट देगा बिहार का मेंस का एग्जामिनेशन या कहीं भी एस्से का एग्जामिनेशन देगा, हाँ, तो उसको कैसे मैनेज करना है, अगर उसने उस वीडियो को ही देख लिया तो ऑलमोस्ट डन है। और बाकी जो प्रैक्टिस की बात है वो तो हमारे THE CIVILS में बैच चलेगा ही अपना सुपर ट्वेंटी का हमने पिछली बार भी चलाया था, अच्छा उसका रिस्पॉन्स था, अब की बार भी हम चलाएंगे और बहुत अच्छे तरीके से इसको और एडवांस कर देंगे, because we have done this and the people who have been associated with us knows कहते हैं what the thing they have got. तो पिछली बार कुछ टाइम कम मिला था, तो अब की बार जो होगा थोड़ा पहले से चलाएंगे बैच को तो ज़्यादा से अच्छे से आपको चीज़ मिल सके। तो ये ऐसे होंगे, इनके तीन सेक्शंस होंगे अपने। तो जो भी है आपको एस्से का कुछ होता है, एस्से में क्या होता है कि एक तरह से अपने आप को कैसे प्रेजेंट करना है। एस्से ऑल्सो, जैसे आप इंटरव्यू में जाते हो ना, आपकी पर्सनैलिटी रिफ्लेक्ट होती है, essay also says the same thing, वो भी बहुत अच्छ-, उसमें रिफ्लेक्शन उसमें भी बहुत अच्छे के साथ हैं आपके। तो जैसे कोई, कोई भी उसमें बिहार कंटेस्ट में वो, को, आपको जो भी एसेज लिखने होंगे उसके कई फ्रेमिंग हैं, पार्ट्स हैं, कैसे जनरेट करने हैं उसको, आपको कैसे टॉपिक्स, जैसे कोई टॉपिक दिया तो उसमें क्या होता है किसी किसी को समझ नहीं आता यार कितनी एरेनास को जनरेट करेगा आपको, कि कैसे उस एरेनास को इसमें जनरेट करना है। तो एस्से की बहुत फॉर्मेटिंग करके दिखाई जाएगी आपको। मैं आपको आइडियाज़ जनरेट करने बताऊंगा, कैसे आइडियाज़ जनरेट करने हैं किसी भी टॉपिक पे, तो उसकी एक पूरी, अ, डिटेल, अ, लेक्चरिंग हो, होगी, वो आपको प-, उसके थ्रू अवेलेबल होगी, यूट्यूब पे कर दूंगा मैं, सबको मिलेगा उसके, और जो प्रैक्टिस जो करेंगे वो करेंगे। हाँ, ये भी ये बात है, जैसे it's an art, essay is an art, so जैसे कि जिसने सीख लिया उसे तो लगेगा it's a very easy thing to do, but as far as people who are not able to write very, uh, very in a very good fashion, it would be a very difficult task for them. So मैं उनसे कहूँगा कि जो लोग बहुत ऑब्जेक्टिव, अब देखो जैसे, जैसे हो गया ना जीएस का पेपर में क्या वो बहुत ऑब्जेक्टिव पूछ लिखते हैं लोग, अब एक एक लाइन में, एक एक लाइन में सब कुछ अपने सारे पॉइंट्स पर उसमें लिख देते हैं। लेकिन अब एस्से में क्या है, सब कुछ पैसेज में जाना है, छोटे छोटे पैराग्राफ में सब कुछ जाना है, तो उस कैसे एक दूसरे से कनेक्ट करना है, कैसे सिंक्रोनाइजेशन लाना है, ये बहुत टफ है एस्से में इस चीज़ को लाने के लिए। क्योंकि, उम, क्या हो रहा है कि जीएस में आपने प्रैक्टिस कर ली, सब कुछ पॉइंट पॉइंट में लिखना, एस्से में क्या है सब कुछ कहते हैं आपको पैराफॉर्म, पैराफॉर्म में लिखना है। तो उस चीज़ को कैसे ऑर्गेनाइज करना है अपने आप को, और उससे पढ़िए ना आप ऐसे, जैसे मैं आपको बुक कर रहा हूँ ना, तो यार people who have score more than 150 160 in the UPSC examination who is कहते हैं well versed with this essay तो आप मुझसे सीखिए कहते हैं। और मैं और बैचेस के साथ जुड़ के देखना चाहते हैं सीखिए उससे भी। हाँ, ग्रुप में आ जाओगे, वहाँ एक आध एस्से लिख दोगे, साइन कर दूँगा, कोई इशू है अगर फाइनेंशियल तो वहाँ दे देना, वहाँ भी साइन कर दूँगा। और जो डिटेल यूट्यूब पे जो डालूँगा उसमें, तो उसमें सारे फंडेज में बताऊँगा कि कैसे एस्से लिखना जाता है। और ये एस्से का क्या है कि आपको एक रेगुलर बेसिस पे इसको लिखना पड़ेगा। जैसे आज आपने एक एस्से लिखा, फिर तीन दिन बाद फिर लिखना है, फिर चार दिन बाद लिखना है, फिर छः दिन बाद लिखना है, फिर पंद्रह दिन बाद लिखना है। रेगुलर बेसिस पे इसको एस्से इसको लिखना है, क्योंकि बहुत शॉर्ट स्पैन ऑफ टाइम, अगर दो ढाई महीने में एग्ज़ाम हो जाएगा तो बहुत ज़्यादा ये टाइम होता नहीं है इस चीज़ को मैनेज करने के लिए, बहुत कम टाइम है। क्योंकि जो एस्से हो ना, एक समझिए एक छोटी छोटी फिल्म्स आपको तीन बना के देनी है यहाँ पर, तो उस तरह से इस आपको अच्छे से रिप्रेजेंट करना है। तो एस्से का इस तरह से आपको एस्से को मैनेज करना पड़ेगा। जो किसी भी टॉपिक पे आपसे पूछेंगे तो किस तरह से वो उसमें, तो बहुत इसमें जाके रीज़न ये है ना कि अब ये 300 मार्क्स कर दिए गए हैं यहाँ पर, तो 300 मार्क्स की बहुत वैल्यू है भाई। कहीं 40-40 दे दिया तो गायब हो गए आप। ये 300 हैं वो किस तरह से मार्किंग करते हैं। और apart from this one important thing which has to be की बी मेंशन here, जैसे कि चेयरमैन साहब ने कहा भी अतुल प्रसाद जी ने कि जो भी करना है, हाँ, तो जो एस्से लिखे जाएँगे उसमें बड़ी एक, एक इनोवेशन होना चाहिए, क्रिएटिविटी होनी चाहिए, वो थोड़ा सा एक न्यू लाइनअप में दिखने चाहिए। ऐसे वो जो वो नहीं होते, वो जो कह रहे हैं कि आपको कि यार आप, आप हमारे पास आइए, हम आपको 200 मॉडल एस्से दे देंगे, आपको 150 मॉडल एस्से दे देंगे, 50 मॉडल एस्से दे देंगे। भाई कहीं मेरे पास मत आना, कोई इशू नहीं है बस, लेकिन इन मॉडल एस्से से पढ़ना वढ़ना नहीं। एस्से क्या होना है ना, आपने जो पढ़ रखा है, और कुछ चीज़ें होती हैं जो मतलब कि दूँगा मैं भी, कहते हैं मटेरियल्स, कहते हैं some of the materials I would be also giving to you, कहते हैं what has to be done, लेकिन बहुत ज़्यादा ये मैं नहीं यार, यहाँ पे इनोवेशन लाना है, क्रिएटिविटी लानी है, यहाँ पर कुछ नए तरीके से किसी चीज़ को प्रेजेंट करना है, तो उस चीज़ को फॉर्मेटिंग में इस पर लाना है। और एक बार ध्यान रखना कि भाषा की बहुत इसमें वो है, बहुत ज़्यादा वो है। कभी ये मत कहना कि किस कोई अगर हिंदी भाषी हो तो उसमें जो, जो हिंदी भाषी की जिसकी सुव्यवस्थित रूप से पकड़ हो, जिसकी हिंदी भाषी भाषा पर, उसी से ऐसे आप पढ़िए हिंदी का। इंग्लिश में जिसकी है तो उससे आप इंग्लिश का वो कीजिए। तो जैसे मैं तो हूँ, मैं तो मैं तो यूपी बोर्ड का हूँ, इंग्लिश में कहते हैं I have very strong hold and as well as Hindi तो मेरा है ही, मातृभाषा उपस्थित है मेरे समक्ष। तो आप इसको, इस चीज़ को ध्यान रखिएगा, इन सब चीज़ों, इन, इन इस चीज़ को, बहुत बड़ी मोट फैक्ट्स को। और ये जो भी इधर उधर से कॉपी पेस्ट कुछ नहीं होगा। ऐसे जब हम कराएँगे आपको तो आपका अपना एकदम नया एस्से होगा जो आप लिखोगे।
होगा, फॉर्डर मटेरियल्स दिए जाएंगे, आपकी अपनी खुद की क्रिएटिविटी होगी, थोड़े से फैक्ट्स जो होंगे, थोड़े डेटा होंगे, कोट्स होंगे, कुछ कुछ लोग छोटी छोटी स्टोरीज़ होती हैं, कुछ जो लर्निंग्स होती हैं लाइफ की, खुद की आपकी खुद के आपकी कुछ आउटपुट्स होते हैं, वो सब कुछ इसके अंदर पड़ेगा। अगर आप एस्से में लिखोगे ना, ये तीन सौ है, अगर बहुत अगर इस, और लीनियर मार्किंग वो करेंगे तो इसमें पचहत्तर पचहत्तर मैं आपको इसमें दिलवाऊंगा। और ऐसा नहीं है, एक ज- ये क्या होता है ना, इसमें एक आप पैटर्न पकड़ लोगे ना कि कोई भी आपको एस्से पूछेगा। हाँ, ये नहीं है कि आपको दस एस्से पच्चीस पचास तैयार करवाने हैं। तो मेरे पढ़ाने का तरीका अलग होता है, मैं एक स्टैंडर्डाइज और जनरल एस्से के फॉर्म में ही चीज़ों को लेके जाऊंगा, और वहाँ पे जब मैं लेके जाऊंगा कुछ भी आपसे पूछेंगे उस टॉपिक को पर, तो आप उस पर कहते हैं बहुत कायदे से उस चीज़ को समझाओगे, कायदे से लिखोगे और सारी चीज़ों को बहुत अच्छे से एक्सप्लेन कर दोगे। तो ये ऑडियो के फॉर्म में मैं दे रहा हूँ, थोड़ा सा इसको आप सुन लेना, ये बहुत कायदे की चीज़ है, जो भी करना है आप लोग को, ये बहुत क्रूशियल पोर्शन है आपका। ये तीन सौ नंबर की ये चीज़ है, यहाँ से आपको दो सौ नंबर से ज़्यादा मिलेंगे अगर कायदे से आपने किया। और आपने इधर उधर से चोरी वो चीज़ वोरी करके यहाँ वहाँ से जो कुछ है वो उसको लिख दिया तो वो हो गया। और जो लड़के हैं जो बहुत ज़्यादा ऑब्जेक्टिव लिखते हैं, भाई ध्यान रख लो, काम चलेगा नहीं कहते हैं, यहाँ पर बहुत पुअर मार्किंग होने वाली है, हो जाएगी आप लोग, क्योंकि यहाँ पे आपको हर चीज़ को अच्छे से समझाना पड़ेगा, पैरे के फॉर्म में जाने पड़ेंगे। ऑलमोस्ट अगर ये सौ मार्क्स का कह रहे हैं ना, ये अगर सौ मार्क्स के आपको ये कह रहे हैं कि भाई इसमें आपको लिखना है, तो भाई आपको एक एक घंटे कर दिए, तीन घंटे ये दे रहे हैं, एक घंटे लिखना है इसमें भाई आपको, और आराम से आप इसमें तो छः सात पन्ने आपको लिखने के पड़ेंगे, सात आठ पन्ने, सात आठ पन्ने तक के, और उसमें बहुत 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 रिफाइन लिखना पड़ेगा आपको उसमें, कहते हैं because the thing is that the competition has, the level of competition bar has raised so much high that कहते हैं you don't we have, हमारे पास कोई अब वो बाउंडेशन बची नहीं बची कि हम कुछ छोड़ सकें। यार सभी बच्चे बहुत मेहनत कर रहे हैं, मैं देख रहा हूँ कि जो भी हमारे साथ अभी पीसीएस के बैचेस में जो बच्चे जुड़े हुए थे, यूपी पीसीएस के बैचेस में, चाहे यूपीएससी के मेरे पास बच्चे ज़्यादा नहीं होते हैं, उधर कम ही बच्चे हैं, तो वहाँ बैचेस में जो बच्चे जुड़े हुए हैं यार वो बहुत हार्ड वर्क कर रहे हैं, और they are the only people who are going to finally कहते हैं क्रैक this examination और the examination for the which they are preparing for, otherwise कहते हैं ये बहुत टफ पड़ जाएगा। तो मैं इसको बता रहा हूँ, एक, एक पूरी टेक्निक है, एक आर्ट है एस्से के लिखने की, और वो आप, मैं आपको सिखाऊंगा, एक लेक्चर्स के थ्रू भी दूंगा, आप बैचेस भी जुड़ेंगे वहाँ से भी आप आएंगे, नहीं जुड़ते कोई फाइनेंशियल कंस्ट्रेन है या कुछ भी है आपका तो ठीक है, तो उसमें आप कहते हैं हमारे ग्रुप बैच जो ग्रुप है हमारा जो चल सिविल्स में चलता है वहाँ से लिख के दोगे आप, मैं उसको एवेल्यूएट करूँगा और सेम टेंडेंसी से एवेल्यूएट कर दूँगा और आपको बताऊँगा भी चीज़ों को। अब लेकिन यह है कि अगर फाइनल एग्ज़ाम हो जाता तो इसको बहुत, बहुत ज़्यादा इस पर रिफाइन होकर आपको करने की कोशिश होनी चाहिए चीज़ें, तो देखेंगे उसके बाद में चीज़ें आपको, लेकिन अभी के लिए यही है कि ये एस्से आ चुका है और आप इससे कहते हैं एक अगला लेक्चर मेरा जो आएगा उसमें मैं इसे समझा दूंगा ये क्या क्या करना है। लेकिन ये है कि ये थोड़ा डिफरेंट है जो दिख रहा है लोगों को कि आपको कहीं से मॉडल आंसर मिल जाएंगे, आप उसको चोरी कर लोगे, आप लिख दोगे तो नंबर तो नहीं मिलने वाले हैं। एकदम नया ऐसे लिखोगे जो मैं लिखवाऊंगा आपको, प्रैक्टिस करनी है, कुछ एक देखना है कैसे कि ये कैसे होगा, एकदम बिल्कुल नया लिखना। ग्रुप में जुड़ जाओ कहते हैं, वहाँ पर कहते हैं मैं बस बता दूंगा।
और जो भी लेक्चर्स आएंगे मेरे आगे भी यूट्यूब पे एक आएगा यू-, इसका एस्से का एक फुल फॉर्मेट, वहाँ से आप देख देख लेना। ओके, तो इसका ध्यान रखना। एस्से तीन आएंगे, तीन सौ नंबर के हैं, दो सौ नंबर यहाँ क्रॉस होंगे, ये बहुत क्रूशियल है, इसको करना है हमें, बहुत अच्छे से करना है इसको। So what the thing is that subscribe our channel, subscribe our this Telegram group, the beautiful and uh, as, uh, these, uh, as, uh, answer writing practice is being done there. और एवोल्यूशन वहाँ अच्छा ही होता है, एक ही आंसर्स करता हूँ क्योंकि टाइम लगता है और ज़्यादा बच्चे मैं ज़्यादा खुद नहीं जोड़ पाता हूँ, और क्योंकि चक्कर ये है कि उसमें टाइम मेरे पास खुद भी नहीं रहता ज़्यादा। लेकिन अभी आपके मेंस के बैचेस में बहुत, मैं बहुत, बहुत, बहुत फुल एनर्जी के साथ मैं मेंस के बैचेस पढ़ाता हूँ, क्योंकि मुझे लगता है कि ये, ये फाइनल कन्वर्ट होगी कॉल। तो जो हर लेवल पे पढ़ाई क्या वो है, लेकिन इसके मेंस का तो ये फाइनल कन्वर्ट होनी है। आप सभी अच्छे बच्चे होगे जो यहाँ पे आओगे। सो ऑल the best, पढ़ते रहिए आप लोग आराम से, सिविल्स के साथ जुड़िए। ऐसे के टॉपिक्स आपके आ गए हैं, इनके बेसिस पे अपने आप को कैसे फ्रेम करना है बताएंगे आपको आगे भी।